लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले बॉलेवुड में ऐसे बहुत से अभिनेता हैं जिन्हें फिल्मों में काम करने के लिए ज्यादा स्टिगल नहीं करना पड़ा तो वहीं कई अभिनेता ऐसे भी हैं जिन्होंने बॉलेवुड की फिल्मों में एक मौका पाने के लिए दिन रात एक कर दिये आज हम आपको बॉलिवूड के उस सुपरस्टार के बारे में बताने जा रहे हैं जो एक समय पर 5000 रुपए की नौकरी करते थे लेकिन आज वो करीब एक 1000 करोड की संपत्ती के मालिक है तो आएए जानते हैं कौन है वो सुपरस्टार हम यहां जिस सुपरस्टार की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बलकी बॉलिवूड के खिलाडी कहे जाने वाले अभिनेता अक्षे कुमार है अक्षे कुमार आज किस मुकाम पर है इससे आज हर कोई वाकिफ है अक्षे कुमार बॉलिवूड का बड़ा नाम है ना केवल इन्होंने अपनी कड़ी मेहनत से दौलत हासिल की है बलकि बॉलिवुड में बहुत नाम भी कमाया है बता दें कि अक्षे कुमार पहले दिली के चान्नी चौक में रहते थे इनके पिता का नाम हरियोम भाटिया है जो की एक मिलेटरी ओफिसर थे अक्षे कुमार का बचपन से ही ये सपना था कि वो एक्टर बने जिसके बाद अक्षे कुमार मुंबई शिफ्ट हो गए और अपने सपनों को पूरा करने के लिए निकल पड़े लेकिन उनके लिए ये सफर बिलकुल भी आसान नहीं था अक्षे कुमार ने अपना खर्चा खुद उठाने की सोची और उन्होंने 5000 की नौकरी करनी शुरू कर दी और साथ ही वो स्टिगल करते रहे जिसके लिए अक्षे ने कई फिल्मों में बैकर ड्राउंड में डान्स भी किया कुछ समय करी मेहनत करने के बाद अक्षे कुमार को पहला मका फिल्म सौगंद में मिला ये फिल्म हले ही बॉक्स आफिस पर फ्लॉप हो गई लेकिन अक्षे कुमार की एक्टिंग को लोगों ने नोटिस किया पहली फिल्म फ्लॉप होने के बाद भी अक्षे कुमार ने हार नहीं मानी और अपनी कोशिश जारी रखी जिसके बाद अक्षे कुमार ने खिलाडी, मोहरा, मैं खिलाडी तु अनाडी जैसी कई फिल्मों में काम किया और लोगों के दिलों में जगह बना ली अक्षेक बॉलिवुड के वो अभिनेता है जो एक साल में तीम या चार फिल्में दे देते हैं अक्षेक उमार्ड बॉलिवुड के उन अभिनेताओं में शामिल हैं जो फिल्मों में ज्यादतर स्टंट खुद करते हैं आज अक्षे कुमार बॉलिवुड के सूपरस्टारों में शामिल है और सबसे अमीर अभी नेताओं की लिस्ट में गीने जाते हैं